Good morning friends, Ram Ram सभी दोस्तों को। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ पाए सरकारी नौकरी देशी हरियाणा। मैं हूं Babita Dhaniya और इस चैनल पर हम HSSC previous year paper की एक सीरीज कर रहे हैं। 12 पेपर ऑलरेडी हम कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में उन सब का लिंक है, उनको भी ज़रूर देखिए। आज हम 13 नंबर पेपर करने वाले हैं जिसका एडवर्टीजमेंट नंबर ग्यारह दो हज़ार उन्नीस, कैटेगरी नंबर छः, प्रोटेक्शन असिस्टेंट का एग्जाम था। ये दक्षिण हरियाणा उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम के अंडर लिए गए थे। इवनिंग सेशन का ये एग्जाम था फ्रेंड्स, और ये वाला एग्जाम हुआ था 3 मार्च 2020 को। तो इसके क्वेश्चन आइए हम करते हैं। स्टार्टिंग के अंदर हिंदी के क्वेश्चन दिए हैं, आइए फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द ओस का पर्यायवाची नहीं है? दोस्तों ओस के पर्यायवाची यहाँ पर नहीं पूछा है, तो ओस आपको सभी को पता है, जब सर्दियों के दिनों में आप सुबह उठते हो, घास पर जो छोटी छोटी पानी की बूंदें होती हैं उसको ओस कहते हैं। और ओस के जो पर्यायवाची होंगे, ओस के बहुत सारे पर्यायवाची हो सकते हैं। निहार, हिम, पाला जिसको आप हरियाणवी के अंदर बोलते हो, पाला पड़ रहा है, वो ओस ही होती है। पाले जिसको बोला गया है या फिर पाला बोला जाए, तुहिन, तुषार, मिट्टिका, शबनम, ये सारे के सारे दोस्तों ओस के पर्यायवाची हैं। आइए ऑप्शन देखते हैं यहाँ पर क्या दिया है, पक्ष, शबनम, तुषार और हिम। तो दोस्तों ऑप्शन ए को छोड़कर शबनम, तुषार और हिम तीनों ही ओस के पर्यायवाची हैं, जबकि जो ऑप्शन ए है पक्ष, वो ओस का पर्यायवाची नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आलसी का पर्यायवाची नहीं है? आलसी का सॉरी आलसी का विलोम नहीं है। दोस्तों आलसी के विलोम देखिए, ऑप्शन देखिए, सम्मान, परिश्रमी, उद्यमी और स्फूर्तिला। तो स्फूर्ति वाला हो, परिश्रमी हो, उद्यमी हो, ये सारे ही आलसी के विलोम या विपरीतार्थक शब्द हैं, जबकि सम्मान का आलसी से कोई लेना देना नहीं है। आलसी होता है जो काम से जी चुराता है, परिश्रमी, उद्यमी, स्फूर्तिला उसके बिल्कुल अपोजिट होते हैं। तो सम्मान का शब्द, जो सम्मान है यहाँ पर ऑप्शन ए पर, वो आलसी का विलोम शब्द नहीं है। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, दिए गए मुहावरे का सही अर्थ बताइए। ऑप्शन आपको वर्ड दिया है गला काटना, यहाँ पर गाला लिखा गया है दोस्तों, ये सही है, गला काटना। ऑप्शन देखिए, भटकते रहना, बहुत परिश्रम करना, अन्याय करना या फिर मार डालना। तो आप सभी को पता है गला काटने का मतलब क्या होगा, मार डालना। भटकते रहना भी नहीं हो सकता, बहुत परिश्रम करना भी नहीं होता, अन्याय करना भी नहीं होता। गला काटना का सही अर्थ होगा यहाँ पर ऑप्शन डी, मार डालना।
क्वेश्चन नंबर चार देखिए आपका, चिड़िया उड़ती हैं, इस वाक्य का एक वचन रूप क्या होगा? दोस्तों देखिए यहाँ पर बहुवचन में दिया है, चिड़िया के ऊपर यहाँ चंद्र बिंदु आ गया और हैं के आगे भी जो बिंदी है वो लगी हुई है है के ऊपर। तो दोस्तों इसका एक वचन देखिए ऑप्शन में चिड़ी उड़ती है, चिड़िया उड़ती है, चिड़िया उड़ती हैं या फिर चिड़ा उड़ती है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, जो ऑप्शन बी है कहीं कंफ्यूज मत हो जाना, वहाँ पर है के ऊपर जो बिंदी है वो लगी हुई है, वो बहुवचन में यूज होती है। जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन सी होगा। ये है ऊपर से चंद्र बिंदु हट गया चिड़िया का और है की बिंदी हट गई, तो इसका एक वचन बन गया चिड़िया उड़ती है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए आपका नेक्स्ट है जो, निम्नलिखित में से गेंद शब्द का बहुवचन चुनिए। गेंद का बहुवचन पूछा है, ऑप्शन देखिए गेंदों, गेंदिया, गेंदा या फिर गेंदे। तो गेंद का बहुवचन होगा आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी गेंदे। इससे आगे आपको इंग्लिश के क्वेश्चन दिए गए हैं, हिंदी के फाइव क्वेश्चन थे। नेक्स्ट आपका इंग्लिश का क्वेश्चन है, choose the correct synonym for the word given below, और शब्द आपको दिया है ओडोर। ओडोर आपने बहुत बार आपने टीवी में भी ऐड देखी होगी, बहुत बार आती है ना, कहती है हम किसी के घर खाने पर गए थे बट उनको बिल्कुल तमीज़ ही नहीं है, उन्होंने वहाँ बाथरूम में ओडोनिल ही नहीं लगाई थी। ये ओडोर वर्ड वहीं से लिया गया है दोस्तों। ओडोर वर्ड का जो मीनिंग होता है वो होता है गंध या फिर स्मेल। तो क्या होगा, गंध, जिसको आप ये बोलते हो कि जो स्मेल वर्ड ही बोलिए, हिंदी में समझ नहीं आ रहा, गंध ही होता है। ओडोर वर्ड होता है गंध या स्मेल। तो ऑप्शन आपके ऑप्शन देखिए क्या दिए हैं, टेस्ट, स्मेल, वॉच या फिर टच। सिनोनियम आपसे पूछा है तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी स्मेल। स्मेल दो तरह की होती है, एक अच्छी स्मेल, एक बैड स्मेल। अच्छी स्मेल के लिए आप फ्रेगनेंस वर्ड यूज करते हो और बैड स्मेल के लिए आप यहाँ पर जो स्मेल वर्ड है उसी को बैड स्मेल यूज किया जाता है। टेस्ट होता है आपका स्वाद के लिए, जो जीभ के लिए यूज, जीभ से जो टेस्ट लेते हैं वो जो आंखों का देखने वाला काम है, और टच होता है आप जो छू कर देखते हो। तो जो ओडोर है उसका राइट सिनोनियम होगा ऑप्शन बी स्मेल। नेक्स्ट देखिए आपका choose the correct antonym for the word given below, और वर्ड आपको दिया है क्वेश्चंस। क्वेश्चंस दो आपने प्रिकॉशंस वर्ड सुना होगा दोस्तों, क्वेश्चंस उसी का शॉर्ट फॉर्म है। क्वेश्चंस होता है सावधानी या फिर सावधानियां। प्रिकॉशन वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा, क्वेश्चंस सावधानियां होता है। ऑप्शन देखिए विजिलेंट, विजिलेंट होता है चौकस रहना। ऑप्शन बी पर कीन होता है उत्सुक या फिर ध्यानपूर्वक। ऑप्शन सी है केयरलेस, जो बिल्कुल केयरलेस तो आप समझ ही सकते हो, लापरवाह जिसको आप बोलोगे। अवेयर होता है जागरूक, और यहाँ पर हमसे एंटोनियम पूछा है क्वेश्चन का, तो विजिलेंट भी वही होता है, कीन अवेयर तीनों के तीनों इसके सिनोनियम हैं, बट जो ऑप्शन सी है केयरलेस या लापरवाह वो क्वेश्चन का एंटोनियम होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखना आपका, choose the correct meaning for the idiom in the nick of time. Nick of time मुहावरा है दोस्तों, मुहावरा है और इसका मतलब होता है एन मौके पर या बिल्कुल लास्ट मोमेंट पर। मतलब आप कोई काम करने जा रहे हो, आपको उम्मीद भी नहीं है कि ऐसा हो जाएगा और बिल्कुल एन मौके पर या बिल्कुल लास्ट मोमेंट पर आपका काम कोई बन जाता है या बिगड़ जाता है, उसको कहा जाता है in the nick of time. Option देखिए, just at the last moment, at the starting of moment, at the start moment, at the middle moment या एट the present moment. तो nick of the time, in the nick of time होता है just at the last moment, बिल्कुल लास्ट जो आखिरी पल या आखिरी क्षण का बोल सकते हो आप उसको, बिल्कुल एन मौके पर किसी काम का हो जाना या बिगड़ जाना। तो इसका राइट आंसर होगा option A, just at the last moment. Next question देखना, नाइन नंबर जो आपका क्वेश्चन है, find the grammatically correct sentence from the following options. Options देखिए आपको क्या दिए हैं, he was back from Delhi and came, बिल्कुल कहीं से सिर पैर ही नहीं मिल रहा है इसका तो। ऑप्शन बी देखिए, he left Delhi and came, ये भी सही नहीं है। Option C, he came back from Delhi, बिल्कुल राइट आंसर होगा ये इसका। और ऑप्शन डी है, he returned back from Delhi, ये भी सही नहीं है। तो राइट आंसर है जो ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस आपका वो है option C, he came back from Delhi. Next question है आपका, complete the sentence using correct option for each blank that best fits the meaning of the sentence at a whole. जो खाली स्थान दिया है वहां पर आपको फिल करना है ऑप्शंस में से जो सबसे ज़्यादा सूटेबल है। सेंटेंस देखिए, मैरी सेट खाली स्थान, Archana and Ruchi so that she could be in the middle. Mary sat, Mary बैठ गई, अर्चना एंड रुचि बीच में खाली स्थान छोड़ा है, so that she could be in the middle, कि वो बीच में हो सके, तो बीच में वो तभी बैठेगी जब उन दोनों के बीच में बैठेगी। ऑप्शन ए है आउटसाइड, बाहर की साइड बैठेगी तो उनके मिडल में, मध्य में नहीं हो सकती, बियॉन्ड भी नहीं हो सकता, नियर भी नहीं हो सकता। राइट आंसर है आपका यहाँ पर option C, Mary sat between Archana and Ruchi so that she could be in the middle. Mary Archana और रुचि के बीच में बैठी सो that, क्योंकि वो उनके मध्य में या बीच में हो सकती है या होना चाहती थी। नेक्स्ट आपके haryana GK कहिए उसके या इंडिया जीके के अंदर भी एक क्वेश्चन आता है, दोनों ही आप काउंट कर सकते हो। क्वेश्चन है आपका, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत की यात्रा करने वाले चीनी यात्री का नाम बताइए। ऑप्शन है ऊन, फाहिन, हवेनसांग या फिर जोंग वे। तो दोस्तों चंद्रगुप्त द्वितीय आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए वो कौन से वंश के थे। चंद्रगुप्त द्वितीय गुप्त वंश के चौथे नंबर के शासक थे। कौन से नंबर के? चंद्रगुप्त द्वितीय गुप्त वंश के चौथे नंबर के शासक थे। गुप्त वंश के संस्थापक पूछे जाए वो श्री गुप्त थे जो उसके पहले शासक थे। दूसरे नंबर पर थे चंद्रगुप्त प्रथम और तीसरे नंबर पर थे समुद्रगुप्त, जिसको भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। और चंद्रगुप्त द्वितीय इसके चौथे नंबर के शासक थे, जिनको विक्रमादित्य की उपाधि भी दी गई है। उनके शासनकाल में एक चीनी यात्री भारत आए थे, उनका नाम था फाहियान। वो बौद्ध धर्म के बहुत बड़े अनुयायी थे। वो एक बौद्ध धर्म के बहुत बड़े अनुयायी कहिए या फिर उसको फॉलो करने वाले आप बोल सकते हो, बौद्ध धर्म के अध्ययन के लिए ही भारत में आए थे। और जब वो चंद्रगुप्त या गुप्त वंश के अंदर गए तो बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हो गए थे, क्योंकि जो उस वक्त के राजाओं के ठाट बाट होते थे, वहाँ की जो जनता होती थी वो इतनी सुखी होती थी। उन्होंने इतना बड़ा वहाँ पर औषधालय देखा, वहाँ पर हर चीज़ की फैसिलिटी थी, उनकी जनता में कोई भी दुखी नहीं होता था। तो वहाँ पर जो चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है, वो न्याय के लिए प्रसिद्ध भी होते थे। उनके शासनकाल में कोई भी जो इंसान होता था, जो उनका साम्राज्य का वो होता था, वो दुखी नहीं होता था। और इसी चीज़ का वर्णन फाहियान ने अपनी जो बुक लिखी थी उनके अंदर किया था। जो फाहियान, यहाँ पर फाहीन लिखा है, हमें उनका नाम पढ़ने को फाहियान मिलता है। फाहियान आए थे चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। ऑप्शन संग उन कोई नहीं था। जो ऑप्शन डी है जांग वे, वो ह्वेनसांग का ही दूसरा नाम जेन जुआंग जो था वो है। हेन सांग भी आप देखिए ऑप्शन सी पर जो आया है, बार बार पूछा जाता है। हेन सांग भी चीनी यात्री ही थे जो हर्षवर्धन के शासनकाल में आए थे। वर्धन वंश के जो शासक थे हर्षवर्धन, जिनके वंश का दूसरा नाम पुष्यभूति वंश भी था, और जिस वंश के शासक थे पुष्यभूति, जिन्होंने स्थान स्थानेश्वर या थानेश्वर के अंदर शिव मंदिर का निर्माण करवाया था। और दोस्तों जो हर्षवर्धन थे उनका एक दरबारी कवि आपसे बार बार पूछा जाता है, बाणभट्ट या फिर उनके अस्थाना कवि कहा जाता है। बाणभट्ट थे जिन्होंने लिखी थी एक बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक है हर्षचरित। हर्षवर्धन खुद भी बहुत बड़े एक रचयिता होते थे, उन्होंने तीन नाटक लिखे थे, नागानंद, प्रियदर्शिका और रत्नावली। और जो इनके शासनकाल में जहाँ इनका नाम दिया है हेन सांग आए थे, इनकी भी एक बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है जो बार बार पूछी जाती है एग्जाम में, सी यू की। और जो अभी लास्ट 2020 के अंदर जो एग्जाम हुआ था जो ग्राम सचिव का, उसके अंदर हेन सांग का चीनी नाम पूछा गया था, वो नाम था जेंग जुआंग।
तो ध्यान रखना सारे के सारे कंसेप्ट, क्वेश्चन कहीं से भी पुट हो जाए आपको अपना क्वेश्चन गलत नहीं होने देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, निम्नलिखित में से कौन विंटर ग्रेड डीजल ईंधन का उत्पादन करता है? विंटर कौन सा होता है दोस्तों? सर्दियों के जो ईंधन, सर्दियां भी नॉर्मल वाली सर्दियां नहीं, हरियाणा पंजाब वाली सर्दियां नहीं, वो वाली सर्दियां जहां पर सब कुछ जम जाता है, पानी भी जम जाता है, वहां के लिए ईंधन तैयार किया है एक रिफाइनरी ने। और वो कौन सी रिफाइनरी ने तैयार किया है? ऑप्शन देखिए, Hindustan petroleum, Bharat petroleum, Indian oil corporation जो लिमिटेड है और रिलायंस फ्यूल्स। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option C, Indian Oil Corporation Limited. और सबसे बड़ी बात है, ये जो रिफाइनरी है हरियाणा के पानीपत रिफाइनरी ही है जो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की है, जिसने विंटर ग्रेड डीजल ईंधन का उपयोग किया, बनाया है और ये स्पेशली सेना के इस्तेमाल के लिए बनाया गया, क्योंकि जो हमारी सेना लेह लद्दाख कारगिल जैसे एरिया के अंदर दिन रात सेवा कर रही है, वहाँ पर इस तेल को पहुँचाया गया है। और ये तेल जो अब स्पेशली डीजल ईंधन बनाया गया है, ये माइनस थर्टी थ्री डिग्री तक भी जमता नहीं है। बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। और जो पानीपत रिफाइनरी थी दोस्तों 1980 के अंदर लगाई गई थी। करनाल के अंदर उस वक्त पानीपत जिला होता था, अकेला अलग से पानीपत जिला नहीं बना था, करनाल के बाहोली के अंदर लगाई गई थी। और भारत के अंदर ये इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की सातवें नंबर की रिफाइनरी है और ये दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी भी है। और जो बाद में पानीपत जिला बना, एक बार 1989 के अंदर बना, दोबारा उसको करनाल में फिर मिला दिया गया, फिर उसको 1991 के अंदर मिलाया गया। अब ये जो बाहोली गांव है पानीपत के अंदर आता है, इसलिए अब इस रिफाइनरी को पानीपत रिफाइनरी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत के किस राज्य में सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा स्थित है? पर्वतों से भी एक क्वेश्चन आता ही आता है दोस्तों, ज्योग्राफी को भी ध्यान से पढ़िए। मेघालय, असम, सिक्किम या फिर उत्तर प्रदेश। तो भारत की जो सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा, वो सिक्किम के अंदर स्थित है और जिसकी ऊंचाई है 8586 मीटर। कितनी है कंचनजंगा चोटी, जो भारत की सबसे ऊंची चोटी है, भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है और जिसकी ऊंचाई है 8586 मीटर। ये भा-, भारत की सबसे ऊंची चोटी है, लेकिन दुनिया की ये तीसरे नंबर की चोटी है दोस्तों। इससे ऊपर की चोटी की बात की जाए, दुनिया की जो सबसे ऊंची चोटी है वो माउंट एवरेस्ट चोटी है, जो नेपाल के अंदर है और जिसकी ऊंचाई है 8848 मीटर। एक उसके बाद जो दूसरे नंबर की चोटी आती है वो के टू है, वो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर आती है। आप उसको चाहे भारत की कहिए, भारत की सबसे ऊंची चोटी फिर कंचनजंगा मानी गई है क्योंकि वो के टू है, वो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है और जिसकी ऊंचाई है आठ हज़ार छः सौ।
मीटर। तीसरे नंबर पर है कंचनजंगा चोटी, जो विश्व की तीसरे नंबर की चोटी है और उसकी ऊंचाई है आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्रत्येक राज्य का कार्यकारी होता है? पार्षद, मुख्यमंत्री, राज्यपाल या फिर पुलिस आयुक्त। तो दोस्तों प्रत्येक राज्य का जो कार्यकारी अध्यक्ष होता है या कार्यकारी होता है वो उस राज्य का राज्यपाल होता है। कार्यकारी होता है जिसके हाथ में सारी कार्यात्मक जो कार्यवाही की पावर होती है वो राज्यपाल की होती है। देश का कार्यकारी प्रमुख पूछा जाए तो वो राष्ट्रपति होगा और राज्य का कार्यकारी प्रमुख पूछा जाए तो वो उस राज्य का राज्यपाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? ऑप्शन देखिए, Lord Ripon, Lord Minto, Lord Ellenborough और लॉर्ड इरविन। तो दोस्तों भारत के अंदर स्थानीय स्वशासन का जनक जिसे कहा जाता है वो लॉर्ड रिपन को माना जाता है, क्योंकि लॉर्ड रिपन के ही शासनकाल में अठारह सौ बयासी के अंदर स्थानीय स्वशासन एक्ट पास किया गया था। कब किया गया? अठारह सौ बयासी के अंदर स्थानीय स्वशासन एक्ट पास किया गया। या फिर आपसे इस क्वेश्चन को घुमाकर पूछ लिया जाए, पंचायती राज का जनक किसे कहा जाता है, तो वो भी कौन होंगे? लॉर्ड रिपन ही होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, हरियाणा को खालिस्तान काल के दौरान बहुधान्यक के तौर पर जाना जाता था। ऑप्शन ए मौर्य, अंगार, गुप्ता या फिर योधे। ये क्वेश्चन तो आप सभी को रटा होना चाहिए। तो दोस्तों हरियाणा को योधे काल के दौरान बहुधान्यक के तौर पर जाना जाता था। योधे जो गणराज्य था वो महाराज युधिष्ठिर के नाम से, जो पांडवों के बड़े भाई थे, उसके नाम से चल रहा था। उसकी राजधानी जो होती थी वो प्राकृत नाक नौरंगाबाद भिवानी होती थी। और जो योधे साम्राज्य आया था वो मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद विकसित हुआ था। इसके साथ साथ हरियाणा से रिलेटेड आपसे जो दूसरे नाम पूछे जाते हैं, एक है यदुनाथ सरकार ने हरियाणा को क्या बोला, तो यदुनाथ सरकार ने हरियाणा को हरियाल बोला था। डॉक्टर एच आर गुप्ता ने हरियाणा को आर्यना बोला था। महाराज कृष्ण ने हरियाणा को हरना बोला था। जी सी अवस्थी का भी क्वेश्चन आता है, जो ऋग्वेद से उत्पन्न उन्होंने हरियाणा को कहा था। एक आता है डॉक्टर बुद्ध प्रकाश का, जिसने हरियाणा को अभिरियाणा बोला था। और एक आता है डॉक्टर राहुल सांकृत्यायन का, जिसने हरियाणा को हरिधान्य का कहा था। और योधे काल में हरियाणा को बहुधान्यक कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, पानीपत की दूसरी लड़ाई किस वर्ष हुई थी? 1526 में, 1556 में, 1546 में या फिर 1562 में? पानीपत की लड़ाई से तो एक क्वेश्चन आना ही आना है दोस्तों। पानीपत की तीनों लड़ाइयाँ आपको पता होनी चाहिए। पहली लड़ाई हुई थी 21 अप्रैल पंद्रह सौ छप्पन, सॉरी, पंद्रह सौ को, जो बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में हुई थी। इब्राहिम लोधी युद्ध के मैदान में ही मारा गया था और इब्राहिम लोधी का आपसे मकबरा पूछा जाता है, वो भी पानीपत के अंदर ही है। और बाबर ने युद्ध में विजय के बाद पानीपत की पहली लड़ाई में जो युद्ध में विजय हुई थी, अपनी बेगम थी जो उनकी काबुली, उनकी याद के अंदर या फिर उनके नाम से वहाँ पर काबुली बाग बनवाया था, जिसके अंदर बाद में उनके पुत्र हुमायूं था जो बाबर का पुत्र, उसने वहाँ पर एक विजय स्तंभ भी बनवाया हुआ है। और जो दूसरी लड़ाई हुई वो हुई 5 नवंबर 1556 के बीच में, सॉरी 5 नवंबर 1556 को, और किस किस के बीच में हुई? अकबर और हेमू के बीच में, जिसके अंदर अकबर विजयी हुआ, हेमू की हार हो गई थी। कहा जाता है कि हेमू बिल्कुल युद्ध जीतने ही वाले थे, लेकिन उसके एकदम से उनकी आंख के अंदर तीर लग गया था और वो घायल होकर युद्ध मैदान के अंदर ही गिर पड़े और अकबर के जो सैनिकों ने उनको बहुत ही बुरी मौत जो दी थी। और जो हेमू थे वो दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाले अंतिम हिंदू शासक थे। और जो तीसरी लड़ाई हुई पानीपत की वो हुई 14 जनवरी 1761 को मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच में, जिसके अंदर मराठों की विजय हुई, अहमद शाह अब्दाली हार गए थे। और उन्हीं मराठों ने 1803 में सर्जियन गांव की संधि के तहत हरियाणा को अंग्रेजों को सौंप दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जनवरी 2020 को हरियाणा के उप मुख्यमंत्री कौन है? I think हर बच्चे को ये क्वेश्चन आता होगा। मनोहर लाल खट्टर, रणजीत सिंह चौटाला, दुष्यंत चौटाला या फिर चंद्रमोहन। तो दोस्तों कौन है? ऑप्शन सी दुष्यंत चौटाला जनवरी 2020 के अंदर हरियाणा के उप मुख्यमंत्री हैं, जो जेजेपी पार्टी से हैं और जिसकी पार्टी ने 10 सीटें जीती थी और ये हरियाणा के छठे नंबर के उप मुख्यमंत्री हैं। पहले पूछे जाएं, हो सकता है अभी आपसे ये पूछे हैं तो और भी क्वेश्चन आ सकते हैं। 6 उप मुख्यमंत्री बने हैं अभी तक। पहले बने थे चांदराम, दूसरे बने थे मंगल सेन, तीसरे बने थे हुकम सिंह, चौथे बने थे बनारसी दास गुप्ता और पांचवें बने थे चंद्रमोहन बिश्नोई और छठे नंबर के हैं दुष्यंत चौटाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना आपका, जनवरी 2020 को हरियाणा के परिवहन मंत्री कौन हैं? ऑप्शन है मूलचंद शर्मा, श्री कृष्ण लाल पवार, डॉक्टर बनवारी लाल या फिर श्री नायब सिंह। तो दोस्तों ऑप्शन ए पर ही आपको दिए हैं मूलचंद शर्मा वर्तमान में है और जनवरी 2020 के अंदर की पूछी जाए या वर्तमान की तो वो अभी भी यही है, मूलचंद शर्मा हरियाणा के परिवहन मंत्री हैं जो बल्लभगढ़ से विधायक हैं। और इससे पहले थे जो ऑप्शन बी पर दिए हैं आपको श्री कृष्ण लाल पवार, इनसे पहले परिवहन मंत्री थे। ऑप्शन सी पर आपको दिए हैं डॉक्टर बनवारी लाल जो अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण के लिए मंत्री हैं, जो बावल रेवाड़ी से विधायक हैं। और श्री नायब सिंह जो यहाँ से पिछली सरकार के अंदर होते थे, मनोहर लाल खट्टर की सरकार में ये मंत्री होते थे, लेकिन बाद में ये वहाँ से रिजाइन करके सांसद बन गए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, बीएसएफ में सहायक कमांडेंट के रूप में कमीशन प्राप्त करने वाली हरियाणा की पहली महिला कौन है? देखिए दोस्तों, बिल्कुल करंट का क्वेश्चन पूछा गया था। ऑप्शन देखिए, सीमता देव, सौम्या या फिर गौरी श्योराण या साक्षी मलिक। तो कौन है? ऑप्शन बी पर जो सौम्या है वो बीएसएफ के अंदर सहायक कमांडेंट के रूप में कमीशन प्राप्त करने वाली हरियाणा की पहली महिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जनवरी 2020 को हरियाणा के खेल मंत्री कौन है? राणा गुरमीत सिंह सोढ़ी, संदीप सिंह, श्री अनिल विज या फिर श्री नायक सिंह। तो दोस्तों संदीप सिंह जो पेहवा कुरुक्षेत्र से विधायक हैं, जो पहले एक बहुत फेमस खिलाड़ी होते थे हॉकी के, वो हैं वर्तमान के हरियाणा के खेल मंत्री। कौन है? संदीप सिंह पेहवा कुरुक्षेत्र से संबंधित हैं, वो वर्तमान में हरियाणा के खेल मंत्री हैं। ऑप्शन सी पर जो दिए हैं श्री अनिल विज, वो गृह मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, 2018 में हरियाणा ने अपना पहला राष्ट्रीय ऑटिज्म अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र कहाँ शुरू किया था? करनाल, गुरुग्राम, हिसार या फिर सोनीपत में। तो दोस्तों 2018 में हरियाणा ने गुरुग्राम में अपना पहला राष्ट्रीय ऑटिज्म अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र शुरू किया था। और जो ऑटिज्म होता है दोस्तों, ये जो मानसिक विकास से जुड़ी हुई एक बीमारी होती है और जो ज़्यादातर बच्चों में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणवी किस भाषा की उपभाषा है? हिंदी, संस्कृत, उर्दू या फिर हरियाणवी। तो दोस्तों हरियाणवी हिंदी की ही उपभाषा है और हरियाणवी के जो दूसरे रूप हैं, शुद्ध रूप में तो हिंदी आ गई, उसका बिगड़ा हुआ रूप हरियाणवी आ गई। इसी को कोरवी भी कहा जाता है, खड़ी बोली भी बोला जाता है, बिजनौरी भी बोला जाता है। और लगभग इसका जो एरिया है दोस्तों वो मेरठ से दिल्ली के बीच में फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, प्रसिद्ध हरियाणवी साहित्यकार रामफल चहल का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ था? तो दोस्तों जो रामफल चहल हैं प्रसिद्ध साहित्यकार, ऑप्शन देखिए भिवानी, सिरसा, हिसार या फिर पंचकुला। रामफल चहल जिस बच्चे ने कभी रेडियो सुना होगा तो उनका नाम जरूर जानता होगा, बहुत ही फेमस साहित्यकार रहे हैं। भिवानी के निमड़ी गांव से इनका संबंध है और इनका जन्म पूछा जाए तो हुआ था 16 फरवरी 1956 को। और इनकी कुछ प्रसिद्ध रचनाएं सुनिए, एक था इनका जहर का प्याला, फागण आया, सांझा सिर, जो पता नहीं HSSC ने कितनी बार पूछ लिया, सांझा सिर तो सभी बच्चों को पता होगा ना, पढ़ा है, वो रामफल चहल का ही है। और एक है इनका आया स बसंत, एक है। और दोस्तों इनको 2004 के अंदर पंडित लक्ष्मी चंद अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। कौन कौन सी हैं इनकी रचनाएं? भिवानी के निमड़ी गांव में 1956 में इनका जन्म हुआ। जहर का प्याला, फांगण फांगण आया, फागण आया, सांझा सिर, आया स बसंत और 2004 में इनको मिला लक्ष्मी चंद अवार्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, खालिस्तान ने हरियाणवी भाषा में अमृतवाणी की रचना की है। ऑप्शन देखिए, गुलाम कादिर, संत गरीबदास, जैतराम या फिर दयालदास। तो दोस्तों अमृतवाणी ऐसी रचना है जो बार बार एग्जाम में पूछी जाती है। ग्राम सचिव के एग्जाम में भी एक क्वेश्चन आया हुआ था। गुलाम कादिर जो कौन थे? सूफी कवि थे। प्रेम लहर और प्रेमवाणी उनकी प्रमुख रचनाएं हैं। ऑप्शन बी पर हैं जो संत गरीबदास, उन्हीं की रचना है अमृतवाणी, जो बार बार पूछी जाती है। और संत गरीबदास का जन्म 1717 के अंदर झज्जर के छुड़ानी गांव में माना गया है। वैसे इनका जन्म रोहतक जिले में हुआ था, लेकिन ये रहते अपने नाना के घर झज्जर के छुड़ानी गाँव में थे। ऑप्शन सी पर जो जैतराम है वो गरीबदास के ही पुत्र थे और दयालदास हैं दोस्तों, ये जैतराम के ही समकालीन कवि थे और इनकी प्रमुख रचनाएं हैं विचार प्रकाश। दयालदास की प्रमुख रचना विचार प्रकाश, गुलाम कादिर की है जो सूफी कवि थे प्रेम लहर और प्रेमवाणी, जैतराम है जो गरीबदास के ही पुत्र थे और संत गरीबदास की रचना थी अमृतवाणी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा के सबसे गर्म जिले का नाम बताइए। ऑप्शन देखिए, फतेहाबाद, पलवल, सोनीपत और नारनौल। तो दोस्तों इन सब के अंदर ऑप्शंस में से देखा जाए तो सबसे गर्म जिला है हरियाणा का नारनौल जिला, क्योंकि राजस्थान के बिल्कुल सटा हुआ जिला है और यही हरियाणा का सबसे गर्म जिला है। अगर ऑप्शन में आपको अभी तो नारनौल दिया है, अगर यहाँ पर हिसार होता तो दोस्तों आपको हिसार के साथ जाना पड़ता, क्योंकि हिसार का जो हरियाणा का सबसे गर्म जिला भी हिसार है और सबसे ठंडा जिला भी हिसार ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, खालिस्तान अरावली की पृष्ठभूमि में स्थित एक कृत्रिम झील है। भिंडावास झील, सूरजकुंड झील, दमदमा झील या फिर करण झील। तो दोस्तों अरावली की पृष्ठभूमि, अरावली की तलहटी में जो झील है वो है सूरजकुंड झील, जो 11वीं शताब्दी में सूरजमल तोमर ने बनवाई थी। 11वीं शताब्दी जिन्होंने सूरजकुंड का निर्माण करवाया था उन्होंने ही सूरजकुंड झील जो बनवाई थी वो 11वीं शताब्दी के अंदर सूरजमल तोमर ने बनवाई थी। भिंडावास झील है वो झज्जर के अंदर है। दमदमा जो झील है दोस्तों वो हरियाणा की सबसे बड़ी झील है जो करीब करीब 3000 एकड़ में फैली हुई है और ये उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर बनवाई गई थी, गुरुग्राम में है। और जो करण झील है जिसको चक्रवर्ती झील भी बोला जाता है, ये करनाल के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? ऑप्शन देखिए, हिसार, अंबाला, करनाल या फिर पंचकूला। तो दोस्तों इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं वो ऑप्शन पर ध्यान दीजिए। अंबाला, करनाल और पंचकूला बिल्कुल जो पूर्वी हरियाणा है, उत्तर पूर्व हरियाणा का हिस्सा है, तो यहाँ अगर इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो सबसे ज़्यादा बारिश होती है अम्बाला, अम्बाला और पंचकूला के अंदर, उनसे थोड़ी कम हो गई करनाल के अंदर, और इन सबसे कम पूछी गई है तो वो बारिश होती है हिसार के अंदर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखना दोस्तों, आपसे पूछा गया है पीडमोंट मैदान को किस भाषा में, जो स्थानीय भाषा है उसमें क्या कहा जाता है? तो पीडमोंट मैदान के ऑप्शन देखिए, बांगर, घर, कंकर्स या फिर मेवात की पहाड़ियाँ। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर थोड़ी सी कंफ्यूजन है क्योंकि मैंने जहाँ पर सर्च किया वहाँ पर बांगर दिखा रहा था, जो बांगर है, लेकिन दोस्तों पीडमोंट मैदान को जो HSSC ने माना है वो माना है घर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का सबसे बड़ा नगर निगम कौन सा है? फरीदाबाद, रोहतक, अंबाला या फिर पंचकुला। तो दोस्तों हरियाणा का सबसे बड़ा नगर निगम है जो वो है फरीदाबाद जिला, जो हरियाणा का बारहवें नंबर का जिला बना। 1979 में गुरुग्राम से अलग करके इसको जिला बनाया गया था। उत्तर भारत की सबसे बड़ी औद्योगिक नगरी है और वही हरियाणा का सबसे बड़ा नगर निगम है। और वर्तमान में हरियाणा में कितने नगर निगम है ये भी आपको पता होना चाहिए। हरियाणा के अंदर ग्यारह नगर निगम है और जो ग्यारहवें नंबर का नगर निगम बना वो बना था मानेसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा में कितने राज्यसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं? पाँच, छः, आठ या फिर तीन। तो दोस्तों वर्तमान में हरियाणा के अंदर जो राज्यसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं वो पाँच हैं। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जब हरियाणा बना तब चार थे, बाद में ये बढ़कर पाँच हो गए। लोकसभा की पूछी जाए तो दस सीटें हैं और विधानसभा की अगर आपसे पूछी जाए तो वो नब्बे सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से हरियाणा में किस वन संरक्षण योजना की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ अठानवे में की गई थी? कंडी विकास परियोजना, पौधागिरी अभियान, हरियाणा सामुदायिक विकास वानिकी परियोजना और गैर जैव निम्नीकरण कचरा नियंत्रण अधिनियम। तो दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर माना है HSSC ने वो डी है, गैर जैव निम्नीकरण कचरा नियंत्रण अधिनियम की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में की गई थी। लेकिन आपकी जानकारी के लिए यह भी बता दूं, हरियाणा सामुदायिक वानिकी परियोजना भी वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर ही शुरू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा के किस जिले में विधानसभा क्षेत्रों की संख्या कम है, सबसे कम है? अंबाला, पंचकुला, फरीदाबाद या फिर हिसार। तो दोस्तों हरियाणा के अंदर नब्बे विधानसभा की सीटें हैं और वो डिस्ट्रिक्ट वाइज बटी हुई हैं। तो जिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर सबसे कम विधानसभा क्षेत्र है वो हरियाणा का पंचकुला है। पंचकुला के अंदर सिर्फ दो विधानसभा क्षेत्र हैं और हिसार जिले के अंदर हरियाणा के सबसे ज़्यादा विधानसभा क्षेत्र आते हैं, उसके अंदर सात एम एल ए बनकर जाते हैं। हिसार के अंदर सबसे ज़्यादा सात विधानसभा क्षेत्र और पंचकुला के अंदर सबसे कम दो विधानसभा क्षेत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा के खालिस्तान जिले में वन आवरण का सर्वाधिक प्रतिशत है। तो दोस्तों यहाँ पर जो माना है HSSC ने वो फरीदाबाद माना है। फरीदाबाद ऑप्शन ऐसे है, फरीदाबाद 2015 से लेकर 17 के बीच में एक सर्वे किया गया था जहाँ पर सबसे ज़्यादा वन प्रतिशत की वृद्धि हुई थी, वो था फरीदाबाद जिला।
बाकी वैसे आपसे पूछा जाए हरियाणा में सबसे अधिक वन पूछे जाएं वो कहाँ पर है? पंचकूला में है। सबसे अधिक वन प्रतिशत पूछा जाए उसका आंसर भी क्या होगा? पंचकूला होगा। सबसे कम वन क्षेत्र पूछा जाए तो वो पलवल में होगा और सबसे कम प्रतिशत के अकॉर्डिंग वन क्षेत्र पूछा जाए तो दोस्तों वो फतेहाबाद के अंदर होगा। और यमुनानगर का पूछा जाए तो हरियाणा के सबसे ज़्यादा सघन या फिर गहरे वन पाए जाते हैं। फिर से रिपीट कर रही हूँ, फरीदाबाद के अंदर जो सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई थी वन प्रतिशत के अंदर वो जिला है, क्योंकि 15 से 17 के बीच में यहाँ पर जो सर्वे किया गया था हरियाणा के अंदर सबसे ज़्यादा जो वन प्रतिशत की वृद्धि हुई वो फरीदाबाद जिले में हुई। वैसे हरियाणा के पंचकूला जिले में सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं। सबसे ज़्यादा प्रतिशत वन भी पूछा जाए तो पंचकूला में ही है। सबसे कम वन क्षेत्र हरियाणा के पलवल जिले में है। सबसे कम वन प्रतिशत क्षेत्र पूछा जाए तो वो फतेहाबाद जिला होगा और अति सघन या फिर गहरे वन पूछे जाए तो वो यमुनानगर जिला होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हरियाणा के जींद जिले में कौन सा संरक्षण अभ्यारण्य स्थित है? जींद जिले का पूछा है दोस्तों। ऑप्शन देखिए, दारला घाट, बीरबारा वन, सरस्वती या फिर छड़ी जींद। तो सरस्वती या सोन सोनसर वन कहाँ पर है आप सभी को पता होना चाहिए, कैथल में है। और जो बीरबारा वन्य जीव अभ्यारण्य है ये जींद जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना अपना, ऑपरेटिंग सिस्टम पहली बार 1950 के अंत में खाली स्थान को प्रबंधित करने के लिए विकसित किए गए थे। सबसे पूछा दोस्तों, जब ऑपरेटिंग सिस्टम आए पहली बार 1950 के लास्ट में तो वो किसको मैनेज करने के लिए किए गए थे? तो दोस्तों वो किए गए थे, ऑप्शन देखिए आपका, सुरक्षा के लिए, भंडारण के लिए, स्मृति प्रबंधन के लिए, फिर या कार्यक्रम निष्पादन के लिए। तो ऑपरेटिंग सिस्टम पहली बार बनाए गए थे भंडारण या फिर स्टोरेज के लिए। कब बनाए गए यह भी पूछा जा सकता है। पहली बार ऑपरेटिंग सिस्टम आए थे 1950 के अंत में और वो स्टोरेज या फिर भंडारण के लिए बनाए गए थे। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा डाटा प्रोसेसिंग चक्र है? इनपुट प्रोसेसिंग या output, processing input output, processing out input, output processing input. बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों, ये सबको पता होता है। पहले आउटपुट क्या इनपुट डाला जाता है, फिर उसकी प्रोसेसिंग होती है और फिर आउटपुट आता है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, इनपुट प्रोसेसिंग और आउटपुट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, खाली स्थान एक डिवाइस है जिसमें उपयोगकर्ता स्क्रीन पर पॉइंटर का स्थान परिवर्तन करने के लिए उंगलियों से गेंद को घुमाता है। वो क्या होता है? माउस होता है, ट्रैक बॉल होता है, लाइट पेन होता है, जॉयस्टिक होता है। तो दोस्तों देखो कितना आसान बनाया गया आपके लिए, पहले ही क्वेश्चन के अंदर गेंद डाल दिया गया। तो वो क्या होती है? ट्रैक बॉल होती है, जिसमें उपयोगकर्ता स्क्रीन पर पॉइंटर का स्थान परिवर्तन करने के लिए उंगलियों से बॉल को घुमाता है या गेंद को घुमाता है, तो वो होती है ट्रैक बॉल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खालिस्तान फिल्टरिंग का उपयोग अधिकांश एंटी स्पैम ईमेल कंपनियों में किया जाता है। ऑप्शन ए हस्ता हस्ताक्षर आधारित कंटेंट, नेवे आधारित स्पैम, ब्लैक लिस्टिंग आरबीएल या फिर सेंडर पॉलिसी फ्रेमवर्क। तो दोस्तों हस्ताक्षर आधारित कंटेंट कंटेंट जो होता है फिल्टरिंग का उपयोग अधिकांश एंटी स्पैम ईमेल कंपनियों में किया जाता है। बीच में दोस्तों कुछ रीजनिंग और मैथ के क्वेश्चन हैं जो लाइव क्लास में करवाए जाएंगे। आइए साइंस के कुछ क्वेश्चन करते हैं। पानी को सार्वत्रिक विलायक कहा गया है क्यों? तो दोस्तों पानी को एक यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? ऑप्शन देखिए, कुछ पदार्थ पानी में नहीं घुलते हैं। ऑप्शन बी अधिकांश पदार्थ पानी में घुलनशील होते हैं। ऑप्शन सी आर्द्रताग्राही पदार्थों को सुखाने के कारक के रूप में उपयोग किया जाता है, या ऑप्शन डी वे क्रिस्टलीय ठोस होते हैं। तो पानी को यूनिवर्सल सॉल्वेंट या सार्वत्रिक विलायक कहा जाता है क्योंकि अधिकांश जो पदार्थ होते हैं वो पानी में घुलनशील होते हैं। Option B is the right answer. Next question है आपका, पादप शारीरिकी क्या है? ऑप्शन देखिए, पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन, मानव शरीर का अध्ययन, जानवरों के व्यवहार का अध्ययन या फिर बीजों के फैलाव का अध्ययन। तो दोस्तों पादप शारीरिकी होती है पौधों की आंतरिक संरचना का अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, बिजली का काम करते समय निम्न में से, सॉरी दोस्तों ये जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक क्वेश्चन आ गए इनका आपसे कोई लेना देना नहीं है, तो आ, आपके लिए इस पेपर से इतने ही क्वेश्चन थे जो आपके काम के थे। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो like, share and subscribe our channel. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और नेक्स्ट पेपर के साथ।